नमश्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सबका स्वागत कर रहे हूं शिक्षा प्रवा में नाइंध क्लास के बच्छों ने दिया है आज मैट्स का कंपार्टमेंट एक्जाम सीबीसी बोर्ट से असी नबर का पेपर आप लोगों का था पिटा और आप लोग इस वीडियो मे में कर रहे हैं तो जैसे कि यह फर्स्ट कॉष्ण है आपका एक आमान यहां पर आपको निकालना था तो एक आमान इसके अंदर आपका हुगा माइनस सिक्स एक्स की वेल्यू वन आजाएगी और अग्स की वेल्यू जब आप समीकरण में रखेंगे तो आंसर निकलेगा आपका यहां पर आपसे रॉंबल्स की जो आम है उसका मिजर्मेंट पुछाता तो इसका हो जाएगा मतलब परिमाप फोर होता है और दोनों बुचाएं जो हैं वो बराबर होती हैं तो इस तरह से आप 3x-6 is equal to x-14 रखेंगे तो आंसर निकलकर आएगा आपका आपका आप 96 तीसरा कुश्चन आपको मूल बिंदू के निर्देशांग कुछ है तो इसका सही आंसर है आपका आपका ऑप्शन दी 00 सिक्षब रवा पर पहली बार आया है चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है आपको जिससे कि जब आप पास हो जाएंगे और class 10 पे प्रमोट हो जाएंग तब आपको यहां पर मिलेंगे आपको अपने बाकी सभी सब्जेक्ट के मॉडल टेस्ट पर सीब्सक्राइब पर स्लेबस प्रीविस से क्वेशन पर उनका सॉलेशन और आपके हर एक्जाम की मार्किंग इसकी तो चैनल कर सब्सक्राइब करना नहीं बूलना है और अगर प परसॉटन एस चैनल कर ओनल यदें कर्या स्यसक्राइब क्याकर जरुप्शक्राइब कर्च्राइलर जरुम्हर सेक्टर्ण परें मालट हैं ह। option A question number seven में आपका सिरी आंसर है option B question number eight का answer होगा आपको बुजा और मतलब की arm एंगल और arm से यह आप लोग इसको सर्वांसम सिद्ध कर रहे हैं तो आजाएगा आपका option B as a question number nine का answer होगा आपका सही answer होगा आपका option B three units question number 10 में आपको class marks बताना है तो दोनों को add करके दो से डिवाइड कर देते हैं option D इसका सही answer है कि रिफ्लेक्स एंगल निकालना है तो 360 से आपको डिवाइड करना था इसको इसका सही answer है option B question number 12 a की map आपको निकालनी थी angle a तो 90 हो जाएगा क्यों कि वह समकोन है question number 13 का answer होगा आपका जिसके अंदर आपको B की map निकालनी है 30 sorry 72 option C question number 14 का formula आपसे पूछा जा रहे तो formula है उसका पाई आर एल question number 15 में आपको 6x निकालना था तो 9x को डिवाइड कर देते तो आपका 6x value आ जाएगी option C 120 16 यह इसका अंसर हो जाएगा आपका option A sorry option A 4 जोचिक है question number 17 है आपका इसका अंसर हो जाएगा आपका 13 cm option C question number 8 में आपका सही आंसर है option B 403 इन सब को solve किया गया है इसका सही आंसर है आपका सही व्याख्या है A और आड दोनों सकते हैं और सही व्याख्या है question number 20 का भी यही है सही है और सही व्याख्या है A और आड दोनों सही और सही व्याख्या है तो यह था आपका MCQ का solution और बागी question आपने करी दिया होंगे जहां तक है लाइक कर दीजिए दोस्ते के साथ शेयर कर दीजिए चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्स पर वॉचिंग आइस